मुनावर फारुखी एकदम राइट समझते हैं मनारा को एकदम सही सोचते हैं मनारा के बारे में मनारा जो है मुनावर के उपर डाउट कर रही है ये चीज़ मुनावर ने अंकिता और विकी को कही और क्यों कही क्योंकि विकी ने और अंकिता ने ऐसे ही पूछ लिए कि तुम्हें कहा लगता कि सेफ कौन खेलता है तो मनारा काफिजा डाउट की नजर से देखके कि सभी सेफ खेलते हैं मुनावर भी सेफ खेलता है ये चीज़ बोलके वहाँ से चली जाती है मुनावर बोलता कि भाई अब ये मनारा जो है मेरे ओपर डाउट कर रही है इसको ऐसा लग रहा कि मेंने कुछ ऐसी चीज़ बताई है अब रात हो जाती है रात होने के बाद जो है रिंकु जी को लेके आती है मनारा मनारा जो लेके आने के बाद वो काफसरी बाती करती है और रिंकु जी से कोशिन पूछती है कि आपको क्या लगता है यहाँ पे सेफ कौन खेल रहा है तो यह बोलती है कि क्यूं हो ऐसा बोले नहीं अंकिता ने मुझसे यह सवाल पूछा तो बोले नहीं अंकिता ने तो उससे यह सवाल क्यों पूछा बोले मैं बस जा रही थी जाती जाते उसने यह सवाल पूछ लिया और मेरे को ऐसा लगता है कि कोई बाते ना मेरी इधर की उधर लगा रहा है क्योंकि ऐसी बाते न में ही पूछती हूँ, में ही करती हूँ तो रिंकू बोलती है की अच्छा ये सब चीजे हैं तो तुझे कैं लगता की कॉन सेफ खेल रहा है किसने ये तेरी धरकी उद्रकी बाते की होगी तेरी बात ही धरुदर की होगी, वहां तक पहुंचाई होगी तो अब मनारा के मायन में तो मुनावर का है कि मुनावर ने ये सब बात है क्योंकि मुनावर ही वहां पर बैठा था और मुनावर ने मनारा के बारे में जो सोचा वो सही सोचा पर मुनारा रुक जाती है, मुनावर का नाम लेते-लेते क्योंकि उसको पता है कि रिंकु जी मुनावर के काफिसीदा klouse है अगर वो ऐसी बात बोलेगी तो रिंकु जी मुनावर को ये बात उसके खिलाफ पर बोलना दे तो बोलती है कि शायद चिन्टू होगा शायद ईशा होगी यही हो सकते हैं जो कि मेरी बाते धर की उदार लगा रहे हैं यह बाते मनारा वहाँ पर गुमा देती है पर इस चीस से यह चीस पता चली है कि मुनारा जो अब बहुत है अच्छ oh no मनारा को समझते हैं और मनारा ने वैसे ही प्रोसेस किया जैसे मुनावर ने समझा कि भाई ये अब मेरे उपर डाउट करेगे कि ये बात में ने पुछवाई है और वो ही बात हुई कि मनारा को लगता है कि अंकिता और विक्की को जाके मुनावर ने बोला है कि इससे ये पू